Hello friends, welcome to movies factorr. और आज की हमारी मूवी है haseen dilruba, जो 2 जुलाई को netflix पर प्रीमियर हुई है, जिसमें लीड कैरेक्टर प्ले किया है तापसी पन्नू, हर्षवर्धन राणे और विक्रांत मैसी ने। तो बिना देर के शुरू करते हैं हमारा ये वीडियो। उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस कहानी की शुरुआत में हम देखते हैं रानी को, जिसके घर में आग लग जाती है। जब रानी घर के अंदर जाती है तो उसे कटा हुआ हाथ मिलता है, जिस पर रानी नाम का टैटू होता है। यानी इस धमाके में रानी के पति ऋषि की मौत हो गई है। अब पुलिस को रानी पर शक है कि उसने उसके पति की हत्या की है। फ्रेंड्स, अब मूवी फ्लैशबैक में जाती है, जहां हम देखते हैं कि रानी ने ऋषु के साथ अरेंज मैरिज की है, इसलिए उनके रिश्तों में कई तरह के उतार चढ़ाव देखने को मिलते हैं। रानी जहां मॉडर्न है तो वहीं ऋषि सीधा साधा लड़का है। कभी रानी भड़कती नजर आती है ऋषु पर तो कभी ऋषु। रानी को क्राइम नॉवेल पढ़ने का भी बहुत शौक है, जिसमें वो दिनेश पंडित नाम के एक राइटर की बुक्स पढ़ती है। और एक दिन रानी और उसकी मम्मी की बातें ऋषि सुन लेता है, जिसमें रानी उसके और ऋषि के पर्सनल लाइफ के राज अपनी मम्मी से शेयर करती है, जिससे ऋषि रानी से गुस्सा हो जाता है और उससे बात करना बंद कर देता है। फिर एक दिन ऋषु का चचेरा भाई नील एक महीने के लिए उनके घर रहने आता है। ऋषु की तुलना में वह बहुत फिट और मस्कुलर लड़का है। नील को देखने के बाद रानी नील की तरफ अट्रैक्ट होने लगती है और फिर रानी का नील के साथ एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर हो जाता है, जिसका पता ऋषि को नहीं होता। अब रानी नील की हर ख्वाहिश पूरी करने के लिए तैयार होती है। एक महीने के बाद जब नील वहां से जाने को तैयार होता है, तब रानी ये फैसला करती है कि वह ऋषु को उनके रिश्ते के बारे में सब कुछ बताएगी और नील के साथ चली जाएगी। फिर एक दिन नील रानी के हाथ का मटन खाने की इच्छा जाहिर करता है, जहां रानी उसके लिए मटन बनाती है। पर तब रानी को पता चलता है कि नील वहां से चला गया है। तब रानी ये समझ जाती है कि नील ने उसे धोखा दिया है और वो वहां से भाग गया है। तो उसी दिन रानी ऋषि को नील के साथ अपने अफेयर के बारे में बताती है, जिसे सुनकर ऋषि का दिल टूट जाता है, क्योंकि उसे रानी पर बहुत भरोसा था। अब एक दिन ऋषि नील को खोजता हुआ दिल्ली जाता है और एक स्क्रू ड्राइवर से नील पर हमला कर देता है, जहां नील ऋषि की पिटाई कर देता है। अब ऋषि वापस घर आता है, जहां वो देखता है कि रानी को अपने किए पर पछतावा होता है और उसके बिहेवियर में एक चेंज आ जाता है। पर नील रानी से बात करना बंद कर देता है और अकेला सोने लगता है और इन सबसे ऋषि बहुत बदल जाता है और रानी से उसके घर जाने को कहता है। रानी हर बार ऋषि से माफ़ी मांगती है, पर ऋषि को नील और रानी के अफेयर की यादें उसके दिमाग में हर बार ताज़ा हो जाती हैं, जिससे वो रानी को माफ़ नहीं कर पाता और फिर वो रानी को मारने की कोशिश करने लगता है। पर रानी उसके हर वार को सहती है, क्योंकि उसे पता था कि गलती उसने की है, इसलिए वो ऋषि के दिल में उसके लिए फिर से प्यार जागने का इंतजार करती है और एक दिन वो रानी को माफ़ भी कर देता है और फिर सब सही हो जाता है। अब एक दिन रानी और ऋषि अपनी कार में घूम रहे होते हैं, जहां नील उन्हें किसी और लड़की के साथ दिखता है और ऋषि को वो टीज करता है, जिस पर ऋषि नील का पीछा करता है और उसे जान से मारने की कोशिश करता है, पर नील वहां बच जाता है। अब कहानी प्रेजेंट में आती है, जहां पुलिस अब भी रानी पर शक कर रही है और उसी को कातिल मान रही है।
यहाँ तक रानी को पुलिस रिमांड पर भी लिया जाता है और उसके साथ मारपीट की जाती है। अब पुलिस रानी का लाई डिटेक्टर टेस्ट कराने का फैसला करती है, पर रानी बाथरूम में जाकर एक कील अपनी जूती में अटका लेती है, जिससे कि उसकी हार्ट बीट तेज हो जाए और वो लाई डिटेक्टर टेस्ट में पकड़ी ना जाए। अब रानी का लाई डिटेक्टर टेस्ट होता है और वो उस पूरी घटना को पुलिस को बताती है, जहां वो बताती है कि उस दिन नील उनके घर आया था और उन्हें परेशान कर रहा था और तभी ऋषि वहां आ गया और उसने मुझे बाहर जाने को कहा और वो बाहर आकर एक ऑटो में मार्केट चले गई और जब वो वापस लौटी तब अचानक उनके घर में ब्लास्ट हुआ और जब वो अंदर गई तो उसने ऋषि का कटा हाथ देखा। तब लाई डिटेक्टर टेस्ट में पुलिस के हाथ कुछ नहीं लगता और फिर एक्सपर्ट उन्हें बताते हैं कि रानी की हार्ट बीट नॉर्मल सवालों में भी तेज थी, इसलिए वो कुछ पकड़ नहीं पाए। तब बाहर वो एक्सपर्ट रानी की जूती देखता है और फिर वो उसमें लगी हुई कील का पता कर लेते हैं और रानी का फिर से लाई डिटेक्टर टेस्ट होता है, पर तब भी कोई फ़ायदा नहीं होता और रानी को पुलिस उसके घर भेज देती है। हालांकि पुलिस उस ऑटो वालों से भी पूछताछ करती है, पर वो भी यही बताता है कि जब ब्लास्ट हुआ था तो रानी मैडम बाहर ही थी। और फ्रेंड्स, ये केस अधूरा ही रह जाता है और क्लोज हो जाता है। अब पाँच साल बाद उस पुलिस इंस्पेक्टर का ट्रांसफ़र हो जाता है। अब ट्रेन में वो पुलिस इंस्पेक्टर दिनेश पंडित की वही बुक पढ़ता है जो अक्सर रानी और ऋषि पढ़ते थे। इस बुक का नाम होता है कसौली का कहर और उसे पढ़कर वो शौक हो जाता है और उसे रियल कहानी का पता चलता है कि आखिर उस दिन हुआ क्या था। उस दिन जब नील ऋषि के घर रानी से बात करता है और उसे परेशान करता है, तब ऋषि वहां आ जाता है और दोनों के बीच लड़ाई शुरू हो जाती है, जहां रानी ऋषि को बचाने के लिए नील के सर पर एक रान से हमला कर देती है, जिससे उसकी वही मौत हो जाती है। अब रानी बहुत डर जाती है, पर ऋषि कहता है कि अब वो रानी को कुछ नहीं होने देगा और उसे उस कसौली के कहर की बुक की एंडिंग बताता है और तब वो नील का हाथ काट देता है और फिर अपना हाथ काट लेता है। और फिर रानी घर के बाहर आती है और सब वैसा ही होता है जैसा उसने पुलिस को बताया था। और इधर ऋषि घर में आग लगाकर पीछे नदी में कूद जाता है और तब उस पुलिस ऑफिसर को पता चलता है कि कैसे अपने प्यार की खातिर दोनों ने अपनी जान की बाजी लगा दी और इस हत्याकांड को अंजाम दिया और पुलिस को कुछ भी सबूत तक नहीं मिला। एंड फ्रेंड्स, फिर लास्ट में हम रानी और ऋषि दोनों को साथ देखते हैं और ये मूवी यहीं एंड हो जाती है। तो फ्रेंड्स, ये थी haseen dilruba की पूरी कहानी। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा और अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें। तो इसी के साथ हमारा ये वीडियो यहीं एंड होता है और मैं आपसे मिलूंगा हमारे नेक्स्ट वीडियो में। Friends, till then good bye.